जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ काली माँ का सिद्ध सवार मंत्र केवल तीन बार बोलें, ताली बजा के, फूक मार के, जिस देवी देवता को बुलाओगे एक मिनट में आपके सामने हाजिर होगा। जी हाँ भक्तों, जैसे कि आपने देखा है, जब हम किसी भी चौकी में या दरबार में जाते हैं और वहाँ के जो भगत होते हैं, जो गुरु होते हैं, जो गद्दी लगाते हैं, तो वो किसी भी देवी देवता को एक सेकंड में बुला के उससे आपके बारे में जान लेते हैं और फिर वो आपको बता देते हैं कि तुम्हारे घर में ऐसा ऐसा होता है और ये ये चीज़ें तुम्हारे घर में हैं। तुम कहते हो कि हाँ, हमारे साथ ये सब चीज़ें होती है, हमें सपने में यही चीज़ें दिखाई देती है या हमारे शरीर में इस तरह की चीज़ें होती हैं। फिर वो आपको बताता है कि तुम्हारे घर में ये चीज़ें हैं और ये कहाँ से चली है, सब कुछ वो आपको बता देता है। देखिए, वो आपको बिन देखे ही आपके बारे में सब कुछ सच क्यों बताता है? उसको देवी देवता बताते हैं, ठीक है, उसको देवी देवता बताते हैं, तब वो आपको बताता है। तो ऐसे ही अगर आप भी माँ काली की पूजा करते हैं और माँ काली को सामने बुलाना चाहते हैं, माँ से कुछ पूछना चाहते हैं, किसी भी चीज़ की जानकारी लेना चाहते हैं या अपने ही किसी रिश्तेदार की पूछा लेना चाहते हैं, तो आपको काली माँ के इस सवार मंत्र को तीन बार बोलना पड़ेगा, ताली बजा के साथ में फूंक मार के। समझ लो माँ काली का जो मैं मंत्र देने जा रही हूँ, इस मंत्र से कोई भी देवी देवता आपके सामने एक मिनट में हाजिर होगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ। तो चलिए भक्तों, मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी के साथ बताऊंगी। बताने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगी, अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। अब देखिए, जो मैं आपको मंत्र देने जा रही हूँ, काली माँ का सबसे पावरफुल मंत्र है और ऐसा नहीं कि केवल काली माँ पे ही इस्तेमाल किया जाता है। ये मंत्र ऐसा है कि जैसे मान लो मैं काली की पूजा कर रही हूँ और साथ में दुर्गा माँ की भी करती हूँ, तो जैसे मुझे ये तो पता है कि इस मंत्र से माँ काली तो आएगी आएगी, ठीक है, ये मुझे पूरा पता है, लेकिन मैं साथ में चाहती हूँ माँ दुर्गा भी आए, मैं दुर्गा माँ से भी पूछा लेना चाहती हूँ, किसी चीज़ की जानकारी लेना चाहती हूँ और माँ को सामने हाजिर करना चाहती हूँ, तब भी मुझे इसी मंत्र को बोलना पड़ेगा। लेकिन याद रखिए, जो मैं सामने स्क्रीन पे आपको मंत्र दिखा रही हूँ, पहले आप इसे अच्छे से लिख लीजिए, ठीक है। लिखने के बाद आपको इसे एक एक लाइन याद करना है। जब ये आपको अच्छे से याद हो जाए पूरी तरीके से, उसके बाद आप इसका इस्तेमाल करेंगे। इस्तेमाल कैसे करना है वो मैं आगे बताऊंगी, पहले आप सामने स्क्रीन पे मंत्र देख लीजिए। ओम क्रीं काली बिराय नमः, ओम नमो आदेश गुरु का काली काली महाकाली काल के कपाले रक्त पिए खप्पर वाले, ओम ह्रीं श्रीं कालिकाय ह्रीं क्रीं क्रीं फट स्वाहा। ठीक है, स्क्रीन पे आपको जो मंत्र दिखाई दे रहा है यही वो सबसे ज़्यादा पावरफुल मंत्र है। इसी का आपको इस्तेमाल करना है किसी भी देवी देवता को बुलाने में। अब इसका इस्तेमाल आपको कैसे करना है, जैसे देखिए, पहले तो आपको ये मंत्र को सिद्ध करना पड़ेगा। ठीक है, दो तारीख का सूर्य ग्रहण है, अगर आप चाहो तो सूर्य ग्रहण पे भी सिद्ध कर सकते हो। सूर्य ग्रहण पे आप कभी भी मान लीजिए कहीं बिजी हो, सिद्ध ना कर पाओ, तो आपको क्या करना है, जब आप सूर्य ग्रहण पे सिद्ध ना कर पाओ तो आपको इस मंत्र को अमावस्या के दिन सिद्ध कर लेना है। ठीक है, अमावस्या की रात नौ बजे से लेके दस बजे तक, यानी एक घंटे आपको ये मंत्र बोलना है। एक सौ आठ बार नहीं बोलना है, इसको समय के हिसाब से आपको बोलना है। जब आप इस मंत्र को समय के हिसाब से बोलेंगे तो ये मंत्र आपका एक घंटे में सिद्ध हो जाएगा। जैसे ही मान लीजिए आप इस मंत्र को एक घंटे में सिद्ध कर लेते हैं, देखिए दो तारीख का ग्रहण भी है और दो तारीख की अमावस्या भी है, और अगर आप चाहें तो अमावस्या ग्रहण पे कभी भी इस मंत्र को सिद्ध कर सकते हैं। तो अब आपको क्या करना है, जब आप इस मंत्र को सिद्ध कर लेंगे, एक घंटा इसका जाप करना है कंटिन्यू रुद्राक्ष की माला से। उसके बाद आपको क्या करना है, जब ये आप एक घंटा जप लेंगे तो आपका मंत्र सिद्ध हो जाएगा, सिद्ध हो जाएगा। फिर उसके बाद समझ लो जो भी देवी देवता को बुलाओगे, जैसे काली माँ को बुलाओगे तब इस मंत्र को तीन बार बोलना है, दुर्गा माँ को बुलाओगे फिर इस मंत्र को तीन बार बोलना है। मतलब समझ लो कि किसी भी देवी देवता को बुलाओगे तो ये मंत्र आप लोगों को तीन बार ही बोलना पड़ेगा। तीन बार ये मंत्र बोल के तीन बार ताली बजा देना, ठीक है। जब तीन बार ताली बजाओगे तो तीन बार अपने हाथ पे, मतलब ये ताली बजा दोगे तो अपने हाथ पे फूंक मार देना तीन बार, ठीक है। तीन बार फूंक मारनी है, तीन बार ताली बजानी है, और समझ लो जो भी देवी देवता को बुलाओगे सामने आपके प्रकट होगा। चाहे काली माँ हो, कोई भी देवी देवता हो, उस देवी देवता को आप इस मंत्र के ज़रिए से सामने हाजिर कर सकते हैं। बहुत पावरफुल मंत्र है, सिद्ध सवार मंत्र है माँ काली का। इस मंत्र से कोई भी देवी देवता आपकी ओर आकर खड़ा हो जाएगा, चाहे वो कोई भी हो, जिसको भी आप बुलाना चाहते हैं, जो आपके घर के देवी देवता हो, जिससे भी आप पूछना चाहते हैं, जिससे बात करना चाहते हैं, तो इसी मंत्र का आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो अब हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव। माँ काली बाबा भोलेनाथ आपकी मनोकामना पूरी करें। जय माता दी।